हेलो दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम स्टिक जानकारी सबसे पहले दी जाती। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, ये चीज़ काम की है भाई, आपके काम आने वाली है। हम बात करने वाले हैं UGC NET के आंसर की को लेके। तीन फेज में आपका एग्जाम हुआ था, ठीक है, तीन फेज में एग्जाम हुआ था। तो अब मतलब फर्स्ट फेज वाले जिनका एग्जाम 20 नवंबर से 5 दिसंबर तक हुआ था, काफ़ी टाइम से वेट करें, बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, अब तक आंसर की भी रिलीज नहीं की गई है। तो आंसर की अगर हिसाब से आती तो अब तक आ चुकी होती, लेकिन कुछ मतलब ये अभी कन्फ्यूज़न कुछ स्टूडेंट का ये है कि भाई आंसर की अलग-अलग फेज़ की मतलब अलग-अलग आएगी या साथ में आएगी। तो एक चीज़ मैं आपकी कंफर्म कर देता हूँ अभी कि अगर अलग-अलग फेज़ की मतलब अलग-अलग आनी होती तो अब तक फर्स्ट फेज़ की आ चुकी होती, क्योंकि उस चीज़ को बहुत ज़्यादा टाइम है वो हो चुका है। लेकिन अब क्या है कि आपकी जो आंसर की, आप देखिए मैंने एनटीए वालों से बात की थी, एनटीए वालों से जब बात की तो इन्होंने खास वैसे मतलब जो मतलब दिल को सुकून देने वाला जवाब तो इन्होंने कुछ नहीं दिया भाई। इन्होंने ये बोला था कि भाई आप वेट करो, एक हफ्ते बाद आपकी आंसर की रिलीज़ कर दी जाएगी। तो एक हफ्ते हम कितना मान सकते हैं, एक हफ्ते को लगभग आप इतना मानो कि 15 के जनवरी के आसपास आपके आंसर की आ जाएगी, ठीक है। एक तो ये हो गया, मतलब ये है कि आपके आंसर की जो सेकंड फेज थर्ड फेज है क्या साथ में ही आएगी सबकी? तो देखिए भाई, अगर साथ में मतलब अलग-अलग आनी होती तब तक आ चुकी होती, आपकी आंसर की साथ में ही आएगी, ठीक है। और अभी देखिए जो मतलब थर्ड फेज़ का जो एग्ज़ाम हुआ था वो आप इतना मानो कि जैसे 4 और 5 जनवरी को हुआ था और उसको ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, तो थोड़ा वेट आपको करना होगा। और दूसरी बात अभी क्या है कि कोविड भी चल रहा है, तो कोविड के कारण थोड़ा ये भी स्टाफ भी मतलब जो आधा अधूरा पहुंच रहा है, पचास परसेंट के जो ये ऑफिस में पहुंच रहा है, तो थोड़ा उसमें डिले हो सकता है। लेकिन आपकी जो आंसर की है वो आपकी 20 तक के आ जाएगी आराम से, 20 तक आपकी आंसर की आराम से रिलीज़ कर दी जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, 15 से 20 के आसपास से। और रिजल्ट की अगर हम बात करें तो इसके एक महीने बाद आपका रिजल्ट भी रिलीज़ कर दिया जाएगा।